Kabir का मतलब है साहस, Kabir का मतलब है बल, शक्ति, ओज। धर्म करे जहां जीव बधत हुए, कर्म करे मोरे भाई, और जो तोहरा को ब्राह्मण कहे तो काको कहिए कसाई। Kabir साहब ने कहा, जैसे पूर्व प्रवक्ता ने बताया, कुछ समय जब मानवता से मानवता टकरा रही थी, बड़े वर्ग लोग छोटे को आदमी के दर्जा में भी नहीं गिनते थे। उस समय ये कहना Kabir साहब का, धर्म करे जहां जीव बधत हुए, अकर्म करे मोरे भाई। किसको कह रहे हैं? उन लोगों को कह रहे हैं जो समाज के अगुवा है, जो समाज को गाइड करते हैं, निर्देश देते हैं, उन लोगों को कहते हैं कसाई कहते हैं। उस समय कसाई कहना Kabir साहब का बहुत बड़ी शक्ति चाहिए, बल चाहिए। Kabir के काव्य में एक तरफ प्रेम के फाग है तो दूसरी तरफ क्रांति की आग है। Kabir साहब का आना जैसे आग की लपट जैसे हैं, वो जागरण का शंखनाद ही नहीं करते हैं, झकझोर करके जगा देते हैं। Kabir खड़ा बाजार में लिए लुआठी हाथ, जो घर जा रहे अपना चले हमारे साथ। Kabir साहब के साथ कौन चल सकते हैं? जो अपना घर जला सकते हैं, जो अपने घर को जलाने की शक्ति रखते हैं, हिम्मत रखते हैं। कहा जाता है कि किसी आदमी ने अपने घर को जला करके Kabir साहब के पीछे आ गए। Kabir साहब मैं हूं आपके साथ चलने वाला, मैं चल सकता हूं। वो कैसे? मैंने अपना घर जला दिया। Kabir साहब ने कहा, अरे पगले, मैं बाहर की घर नहीं कहता हूं, अंदर की घर कहता हूं, मान्यता अहंकार के घर को कहता हूं। Kabir साहब में अद्भुत शक्ति थी लोगों को आत्मसात करने की। उसमें ज्ञान, भक्ति, कर्म के अद्भुत संगम, जहां सब कुछ, जहां अहंकार जहां लीन हो जाता है। ये Kabir साहब की दो मिनट का समय। Kabir साहब का धर्म मानव धर्म था और सब धर्मों से अलग हट करके था। वे मानवता के पुजारी कहे जाते थे। बड़े बड़े लोगों ने उनके लिए मानवता के पुजारी लिखा। वे प्रेम का पाठ पढ़ाते रहे, प्रेम बांटते रहे और लोगों से, लोगों को प्रेम से जीने का रास्ता दिखाया। प्रेम ठहरा पानी नहीं, बहती कलकल धारा है। प्रेम ठहरा पानी नहीं, बहती कलकल धारा है। जितना बांटोगे उतना पाओगे, ये विश्वास हमारा है, ये विश्वास हमारा है। ये Kabir साहब का है, संत समाज का है, ऋषि मुनियों का है। इतना ही कहकर आज kabir jayanti के पावन दिवस पर सदगुरु कबीर साहब को श्रद्धा सुमन समर्पित करते मैं अपनी वाणी को यहीं पर विराम देता हूँ। प्रेम से बोलिए सदगुरु कबीर साहेब की जय।
साहेब की जय।